ओम स्री गणेश आये नमा दोस्तों ओम गणपती समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हरदिक स्वागत है दोस्तों हम आज बात कने वाले 9 सितंबर गुरुवार आज की व्रस्टिक रासी फल के बारे में कि आज के दिन इनको किन चीजों से फाइदा होगा और किन चीजों से इनको सावधान देना होगा और साथ ही इनका बिजनेस और विवसाय कैसा रहेगा केरियर कैसा रहेगा घर परिवार कैसा रहेगा और इनकी लव डाइफ कैसे रहेगी और साथ ही स्वास्त की महत्पून जानकारी भी हम आपको देंगे और आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बनाने के लिए एक उपाय भी बताएंगे दोस्तो वीडियो आगे शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप इस चैनल पर नए तो इस चैनल को सब्क्राइब करें और साथ में नोटफीशन की मेल को भी दमाए जिससे आप तक समय समय पर नहीं नहीं महत्पून वीडियो पहुँच सके तो चैनल दोस्तो बात कर लेते कैसा रहेगा आज का दिन पहले बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या पोजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज का दिन आपके लिए काफी बहतरीन रहेगा हर कारिय में आप कुसलता पाएंगे जिससे आपको कारिय छित्र और अपने नीजी जीवन में सफलता हसिल होगी हलाकि आपको अती उत्सा में आकर कोई भी गलत निरने लेने से बचना होगा जिहां दोस्तो आज आप अपने कारिय पर पूरा दियान देंगे जो पीछे से कुछ कमी आ रही थी उन्हें भी दूर करने की आप आज कोशिस करेंगे जिहां दोस्तो और अपने काम को समय पर और बहत अच्छे तरीके से करने में आप पूरा दियान लगाएंगे इससे आपको सकारत्मक नतीजे हाजिल होंगे साथी साथ अच्छे भोजन का भी आज आप आनंद लेंगे भाई भेनों का पूरा स्योग भी मिलेगा और घर में सुखसांती भी बनी रहेगी प्रेम जीवन में कुछ उतार चड़ाव रहेगा लेकिन साथी सुदा लोग अपने गिरस्त जीवन से खुष नजर आएंगे बिजनेश में भी आपको आज अनुकुल फल प्राप्त होंगे बेवजे की यात्राई भी आज आपको करनी पड़ सकती है अब बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगिटिव रहने वाला है आज छोटी मोटी समझ चाएं उत्पन हो सकती है आज आपको पारिवारिक वाद विवाद से भी बचना होगा अपनी वाणी पर नियंतरन रखने की बहुत जरूरत होगी जिहां दोस्तो किसी भी सूरत में छोटी मोटी बातों को तूल ना दें सावदान रहें वरना आपके बने बनाई काम बिघड जाएंगे दोस्तो अब बात कर लेते हैं आपकी लव लाइप कैसी रहने वाली है विवाईत जातकों के लिए यह समय बहुत अच्छा रहेगा आप अपने जीवन साती के पृति पूर्ण रूप से समर्पित रहेंगे आपका जीवन साती भी आपका पूर्ण सहीयोग करेगा आज आपके दोस्त का विश्वास आपके उपर से कम हो सकता है उन्हें भरोसा दिलाने के लिए कि आप उनसे बहुत प्यार कते हैं उन्हें कोई अच्छा सा उपार दें और अपने साती से सम्मान पूर्ण बात करें जी हां दोस्तों अब बात कर लेते हैं आपका विवसाय और केरियर कैसा रहेगा यदि आज आपके कारोबारी जीवन पर द्रश्टी डालें तो आपको धन संपत्ती मिलने के योग बन रहे हैं यदि आप तरल पदार्तों से जुड़े विवसाय करते हैं तो आपको खुब सफलता मिलेगी जो जातक इलेक्ट्रोनिक्स और आईटी छेतर में काम करते हैं उन्हें अच्छे नतीजे हसिल होंगे आज कारिये छेतर में आपकी कारिये कुसलता से आपके सहकर्मी और वरिष्ट अधिकारी आपसे खुश रहेंगे जियां दोस्तों इससे आपका मन बहुत ही प्रसंद होगा खुश होगा आज नोगरी पैसा जातकों को भी अच्छे नतीजे हसिल होंगे विद्यार्चियों के लिए भी ये समय काफी खुशनुमा रहेगा उन्हें अपनी सफलता में काफी अच्छे अंक और अच्छी सफलता मिलेगी अब बात कर लेते हैं आपका स्वास्त कैसे रहेगा स्वास्त को लेकर आपको थोड़ा साधान रहने की जरूरत होगी आपको कबच की बिमारी भी हो सकती है अपने खान पान में आपको तरल पदार्तों को भी सामल करना चाहिए वहीं खुद को फिट रखने के लिए आपको नियमित योग अब्यास और प्रणायाम करना चाहिए दोस्तो आज आप ये उपाय वश्य करें भगवान विश्णू को मीठी खीर का भोग लगाएं और नार्यलोर मिश्णू का प्रसाद बाटी और 108 बार इसमत्र कर चाप करें ओम स्री भगवते वासुदेवाय नमा ओम स्री भगवते वासुदेवाय नमा ऐसा करने से आपकी सभी मनों कामनाय पूर्ण हो जाएंगी दोस्तो आपको पकमान विश्णू का सिर्वात प्राप्तो कमेंट में जे विश्णू वसे लिखे धन्यवाद दोस्तो आपका दिन सुबोर मंगल में हो